पूजनीय संत समाज, सज्जनों एवं देवियों, अभी हम बहुत ही महत्वपूर्ण बातें श्रवण कर रहे थे। जिंदगी में जिंदगी का राज पाना चाहिए, मन और इंद्रियों को स्वस्थ रखना चाहिए, असत्य और आसक्ति का त्याग करना चाहिए, अपने को जान करके मस्त रहना चाहिए। अभी संत श्री राम साहेब जी से बातें श्रवण कर रहे थे कि आत्मज्ञान प्राप्त करके जो जीवन जीता है, बोध में रहता है, वो महान तपस्वी है। और इस जीवन को सार्थक बनाने के लिए यह तपस्या ही सही है। जो अपने ईमानदारी, सच्चाई और धर्म कर्म की रक्षा के लिए मेहनत करते हैं, कठिनाइयों को सहते हैं, वे असली तपस्वी हैं। तो धीरे धीरे हमें अपने स्वभावों को स्वस्थ करके, सही करके, सरल करके जब हम जीवन जीते हैं तो उसी में फिर आत्मज्ञान फलित होता है। स्वभाव ही नहीं सुधारे, गलत दिशा में, दोषों में हम उसी धारा में बह रहे हैं तो आत्मज्ञान फलित नहीं होता है। जैसे कि जब बीज को सही भूमिका मिलती है तब वो अंकुरित होकर के बढ़िया पौधा होकर के फल देता है। ऊसर ज़मीन में बो करके, पत्थर में बो करके, केवल पानी में फेंक करके हम फसल नहीं तैयार कर सकते हैं। उसके लिए उचित भूमिका होना आवश्यक है। ऐसे ही मानव तन मिल गया है, ये तो बहुत बड़ी शक्ति मिल गई है, लेकिन उसमें भी अभी हमें बहुत बनाने की ज़रूरत होती है। एक अच्छी संगत की ज़रूरत होती है। गुरु जीवन में आवश्यक है तो क्या है, गुरु की संगति ही तो है। अब जैसे कि अध्यापक की ज़रूरत है, डॉक्टर की ज़रूरत है, अध्यापक की संगत किए, पढ़ाई लिखाई किए तो विद्या आई, योग्यता हासिल हुई।
तो ये संगति है। संग का रंग जीवन में बहुत पड़ता है। संग में दो तरह के कुसंग और सुसंग दो होते हैं। तो सुसंग हमें सही दिशा में ले जाता है, कुसंग जीवन को डुबा देता है। कुसंग सुसंग ऐसा प्रभाव पड़ता है जैसे दो तरह की मक्खी होती हैं, एक मधुमक्खी, एक कचड़ा वाली मक्खी। कहीं भी उड़ के बैठती है गंदगी में। तो गंदी मक्खी उड़ करके अगर किसी कुंजड़ा के दाढ़ी पर बैठ जाए जो आलू बैगन प्याज तौल रहा होता है, वो गंदी मक्खी उड़ करके कहीं से जाकर के उसके तराजू में कांटे में बैठ जाए किसी भी पलड़े की तरफ, तो क्या कुंजड़े को फर्क पड़ जाएगा? नहीं फर्क पड़ेगा। एक दो चार दस बीस मक्खी बैठ जाएगी उसके डंडी पर तराजू के, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मक्खी को वहाँ वो देखेगा भी नहीं व्यापारी कि मेरी तराजू के पल्ले अथवा कांटा पर मक्खी बैठी हुई है। लेकिन आप सोनार के यहाँ जब जाएंगे, वो सोना चांदी हीरा तौलता है। जब सोना ही को ले लें, सोना तौल रहा होता है अपनी बहुत सूक्ष्म तराजू में, कांटे में, उसी में एक मक्खी बैठ जाएगी, कितना फर्क पड़ जाएगा। मान लो कि नाक के लिए कोई माता सोने की लेने गई और सोनार तौल रहा है, अगर वो सोना की तरफ बैठ गई मक्खी तो दस हजार का घाटा व्यापारी किसान को लग जाएगा, ग्राहक को। अब अगर बटखरे की तरफ बैठ गई तो दस हजार का फायदा सोनार को हो जाएगा। मतलब उस मक्खी की कीमत दस हजार रुपये हो गया, उसके वजन का सोना कितना होगा, उतना ही वजन की वो हो जाएगी। क्योंकि उसने सोनार की संगति कर ली तो मक्खी की कीमत बढ़ गई। कुंजड़े की, की जब संगत की तो उसका कोई वैल्यू ही नहीं। ऐसे ही संग का रंग है। जब हमने आत्मज्ञानी संतोषी रहनी संपन्न जितेंद्रिय गुरुजनों संतों महापुरुषों सज्जनों की संगत में बैठे उठे, सेवा सत्कार किए, खेले कूदे रहे बसे, तो हमारी कीमत बढ़ गई और हम एक संस्कारी होकर के संतोषी जीवन जीने लगे। स्वभाव का सुधार आ गया और हम मस्त जीवन जिंदगी जीने लगे, क्योंकि स्वभाव का सुधार ही जीवन का सुधार है। स्वभाव का बिगाड़ जीवन का बिगाड़ है।
और स्वभाव ही सबसे महान और बड़ा कहा जाता है। कहें Kabir, सोई बड़ा जामे बड़ा स्वभाव। लोग कहते हैं ये भैया तो बहुत अच्छे आदमी हैं, ये माता जी तो बहुत अच्छी हैं। तो क्या अच्छा है माता जी और भैया में? स्वभाव अच्छा है, गुण अच्छा है, उनमें गुण है, उनका जो चाल चलन है, स्वभाव है, बोलने का तरीका है, करने धरने का ढंग है, तौर तरीका है, नियम है, वो बहुत अच्छा है, सूझबूझ के साथ है, सच्चाई से जुड़ा हुआ है, कर्तव्य परायण है। तो स्वभाव सुधार ही जीवन का सुधार है। एक बार एक कोयल और कौवा एक ही पेड़ पर रह रहे थे। कौवा सुबह सुबह ही उड़ करके कहीं जा रहा था। आगे से कहीं से खा पी करके कोयल आई, मिली। अरे भैया तुम कहाँ चले जा रहे हो हमें छोड़ करके? दोनों एक पेड़ रहते, एक पेड़ पर रहते थे, मित्रता थी। पूछ पड़ी कोयल, अरे इतने सुबह कहाँ चले जा रहे हो? उदास होकर के रोआनी सूरत बना करके कौवा बोला कि कोयल बहन, मैं यहाँ पर नहीं अब रहूँगा, क्योंकि यहाँ पर मेरा लोग बहुत अपमान करते हैं। मैं जहाँ कहीं बैठता हूँ किसी के घर पर तो मुझे पत्थर मारते हैं, गाली देते हैं, बहुत अपमान करते हैं। कोयल हंस पड़ी। कौवा ने कहा, मैं मुझे तकलीफ है, मेरे ऊपर विपत्ति है, लोग हंसी करते हैं, तुम हंसती हो। तो कोयल ने कहा, कौवा भैया नाराज मत होइए, तुम ऐसा काम ही करने जा रहे हो, कहाँ चले जा रहे हो? बोला, जहाँ मुझे सम्मान मिलेगा, सुख मिलेगा, वहीं मैं जाऊंगा। मैं यहाँ इस गांव में रहने वाला नहीं, बहुत बुरा गांव है। कोयल ने कहा, कहीं भी चले जाओ, तुम्हारा स्वभाव ही ऐसा है, तुम्हें कहीं सम्मान मिलने वाला नहीं। क्या तुम वहाँ जाकर अमेरिका चले जाओगे तो क्या वहाँ पर कोयल जैसे बोलोगे? और तुम फूल की सुगंधी लेने चले बैठोगे? अरे वही घूर कचड़े में बैठोगे, कर्कश वाणी बोलोगे, तो तुम्हारी वाणी खराब है, तुम्हारा चाल चलन खान पान खराब है, तो कहीं भी चले जाओ तुम्हें सम्मान मिलने वाला नहीं, सुख मिलने वाला नहीं। कोयल ऐसा कह के समझाई। कौवा उदास हो गया, क्या वो स्वभाव सुधार करेगा? तो स्वभाव सुधार ही जीवन का सुधार है।
और हम ये कर सकते हैं, कौवा नहीं कर सकता है। कौवा जैसा मनुष्य बिगड़ा हुआ अगर वो चाह ले तो अपने को बदल सकता है। इतिहास के पन्नों में हम पढ़े, देखो वाल्मीकि महाराज की कथा पर सब लोग जानते हैं कि वो डकैत थे, चोर थे, बिगड़े हुए इंसान थे, लेकिन सप्त ऋषियों के चंगुल में आकर के सत्संग किए कुछ मिनट, हाँ हाँ संतों के संसर्ग में आकर के, संगत संगत में आकर के तो उपदेश मिला और वो बदल गए। परीक्षा लिए कि भाई यहाँ कोई किसी का नहीं, कोई पाप बटाने वाला नहीं, तो उन्हें ज्ञान हुआ। थोड़े ही समय में बात जब लग जाती है तो आदमी सुधर जाता है, नहीं तो कितने ही ग्रंथ पढ़ते रहो और सत्संग सुनते रहो, जब बदलने का संकल्प ही नहीं तो फिर नहीं बदलेंगे। लोगों का दिल दिमाग इतना पलस्तर हो जाता है कि बात सुनते हैं और उड़ जाती है बातें दिमाग से। बदलाव करने का कोई मनसा ही नहीं होती है, तो फिर जीवन जैसे कि तैसे लोग रह जाते हैं। शुरू से और आखिर तक वही तमाकू, बीड़ी, गांजा, धतूर, गाली, शिकवा, शिकायत, कलह, कल्पना घर में रह जाता है। हम सबको संकल्पवान होना चाहिए। संकल्प हो हमारा, इंसान हम बनेंगे, इंसान बन गए तो भगवान भी बनेंगे। संकल्प होना चाहिए, मुझे बदलना है। एक चोर था, चोर चोरी करके अपना जीवन निर्वाह कर रहा था। जानता था कि मैं गलत कर रहा हूँ, लेकिन आदत से मजबूर था। वही उसका धंधा और निर्वाह जीवन बन गया था। उसके पास एक बेटा था। बेटा को पढ़ाने लिखाने का शौक था कि पिता ने सोचा कि मैं तो चोरी करता रहा, इसी से जीवन निर्वाह किया, बच्चों को पाला, कम से कम मेरा बेटा तो चोरी ना करे और उसको मैं पढ़ा करके अच्छी सर्विस और बिजनेस कराऊंगा। अब लड़का पढ़ लिख करके योग्य जब हुआ तो उसे सर्विस ना मिली। अब बच्चा उदास होने लगा, उदास रहने लगा। पिता ने पूछा, बेटा तू उदास क्यों हो रहा है? बोला, पिताजी उदास क्यों ना रहूं, मैं इतना पढ़ा लिखा मेहनत करके आज बेरोजगार हूँ, मेरे पास कोई जीवन निर्वाह का काम नहीं है, आखिर कैसे ना उदास रहूं। पिताजी ने कहा, बेटा उदास मत हो, अरे अभी तो टाइम है, साल दो साल देख लो, कोई वैकेंसी निकले तो उसमें एडजस्ट हो जाओ, नहीं तो फिर हमारा पुश्तैनी धंधा है। अब मैं सब सिखा दूंगा तुम्हें दांव पेंच। जैसे मैं चोरी करके परिवार पाल लाया हूँ, तुम भी वही काम कर लेना, कोई दिक्कत नहीं। एक बार दांव मारोगे तो एक महीना चलेगा। तो सुन लिया बेटा, ठीक है, कौन सा दांव है, क्योंकि कभी गया नहीं था कोई डकैती में, चोरी में। तो पिता ने सोचा मैं अपने बेटे को कुछ सिखा ही देता हूँ अपना दांव पेंच। रात को ग्यारह बजे चल पड़ा, कहा आओ चलते हैं। कुछ हाथ में औजार लिए और चल पड़े। चलते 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 चार से दस किलोमीटर चलने के बाद एक शहर मिल गया और किनारे एक बड़ी सी बिल्डिंग खड़ी थी। तो वहाँ पहुँचा। तो वहाँ पहुँचा जब तो खड़ा हो गया उसका पिता बिल्डिंग के नीचे, बोला देखो बेटा, ये जो बिल्डिंग है दिख रही है सामने गांव में, इसमें मैं कई बार चोरी किया हूँ, बहुत माल ले गया हूँ, आज फिर मौका आया है, इसमें दांव लगेगा और माल मिलेगा। तो अपने बच्चे को ऐसा बता रहा था, हाथ उठा उठा करके। तो ऐसा करते हैं, चलो इसमें आज दांव मारते हैं, तुम यहीं पर रहना, देखते रहना, दरवाज़ा के अंदर चलेंगे और मेरे पीछे रहना, अब फिर हम सिखाएंगे और माल मिलेगा। अब वो बच्चा एकटक देखने लगा, सोचने लगा, उसके मन में एक चिंतन तैयार हो गया कि पिताजी कहते हैं कि यहाँ से मैं कई बार चोरी किया, बहुत माल ले गया, आज फिर आया हूँ, तो ऐसा किए हैं, लेकिन इसमें बत्तियाँ जल रही हैं अभी, इस घर में बत्ती भी है, प्रकाश है, चहल पहल है, और हमारे घर में जहाँ चोरी करके माल बहुत गया है लूट करके, वहाँ तो कोई बत्ती नहीं, वहाँ अंधेरा है, आज भी धन की कमी है, आज भी कोई सुख शांति नहीं है, दुख ही दुख है। एक चिंतन मन में होता है। इस घर में कई बार चोरी होते हुए भी इस घर में प्रकाश है, धन है, खुशियाँ हैं, सब कुछ है। हमारे घर में पिताजी चोरी करते करते आज भी अंधकार ही अंधकार है।
और दुख ही दुख है, एक भी प्रकाश नहीं है, ना मैं चोरी नहीं करूँगा। संकल्प लेता है बच्चा, मैं चोरी नहीं करूँगा। पिताजी से कहता, पिताजी वापस चलिए, क्यों नहीं चोरी करोगे? बोले, ना, यहाँ अभी तक प्रकाश है, हमारे घर में अंधकार क्यों है? चोरी करने से कभी अंधकार दूर नहीं होगा। अंधकार दूर होगा ईमानदारी से चलने में, सच्चाई से चलने में, मेहनत की कमाई खाने में। घर में और दिल में दोनों जगह प्रकाश होगा, दोनों जगहों में पूंजी होगी, समृद्धि होगी, यश कीर्ति होगी, शांति होगी। अतः हम चले वापस। पिता को पकड़कर साथ लेकर वापस बच्चा आता है और मेहनत करता है और बिजनेस मजदूरी करके एक बिजनेस करता है, थोड़ी सी दुकान बढ़ाता है, दुकान बढ़ा करके और फिर एक छोटी से और फैक्ट्री लगाता है, छोटी सी फैक्ट्री में एक बड़ी फैक्ट्री लगाता है, गांव वालों की सेवा करता है, गांव के गरीबों की सेवा करता है। इस तरह से पूरे गांव में जो चौरत्व की बदनामी फैली थी पिता की, बेटे के उस मेहनत और ईमानदारी, सच्चाई, संघर्ष से पूरे गांव में यश कीर्ति फैल गई और पूरे गांव के लोग उन्हें ईमानदार, सज्जन, धर्मात्मा, भक्त कहने लगे। चौरत्व की जो बदनामी थी वो सब खत्म हो गई। तो ऐसे बेटे कम लोगों के होते हैं। वास्तव में जो बदलने के लिए संकल्प करते हैं जीवन में, वही आगे बढ़ते हैं। और जो जीवन में अनेक बहाने बनाते रहते हैं कि अभी कर लेंगे समय से, अभी भक्ति भजन कर लेंगे, वो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाते हैं। अतः हमें आज ही समय रहते, जवानी रहते, समय रहते, बुद्धि दिमाग रहते, माता पिता के रहते, बड़े बुजुर्गों के रहते, गुरु संतों के रहते अपना काम बना लेना चाहिए। तथागत बुद्ध के पास सभी भिक्षु बैठे थे, तो एक भिक्षु उधर से आया तो जरा खुश था। तो अन्य भिक्षुओं ने शिकायत किया कि भगवान, तथागत बुद्ध से शिकायत कि भगवान, ये आपकी बातों को सुन करके ये बहुत अहंकार और खुशियों से झूमते रहते हैं। कौन सी बात? तथागत बुद्ध ने बता दिया था कि अमुक दिन मेरा शरीर छूट जाएगा, मैं बुद्धत्व को, निर्वाण को प्राप्त हो जाऊंगा।
मतलब शरीर मृत हो जाएगा, पूरा हो गया है। इतनी बात सुनकर बहुत से भिक्षु रोने लगे, दुखी हो गए कि हमारे आज अनुशास्ता का शरीर छूट जाएगा दो चार दिन में। तो यही शिकायत किए कि भगवान इन इसको खुशी बढ़ी है, अरे हम लोगों को दुख का विषय है कि हमारे अनुशास्ता शरीर छोड़ देंगे तो कौन आधार होगा, हमारा अगुआ ही चला जाएगा। तो तथागत बुद्ध ने पूछा कि क्यों तुम खुश क्यों हो इस बात को सुन करके? तो वह भिक्षु कहता है, भगवान मुझे खुशी इस बात की है कि मैं नया भिक्षु हूँ आपके पास, मुझे ज़्यादा ज्ञान नहीं है। मैं जब ये सुना कि आपका शरीर बस दो तीन दिन में छूट जाएगा, बहुत कम समय रह गया है, तो मैं सोचा कि समय रहते जो भी दो चार दिन समय बचा है तो मैं इतनी कड़ी साधना करूं, इतनी तेज़ी से साधना अभ्यास करूं, सावधानी से ज़िंदगी जीऊं कि मेरे सारे दोष, कमजोरियां, गंदगी जीवन की धुल जाए। और मुझे हर्ष हुआ कि भला ये पता तो चला, नहीं तो मृत्यु का पता न चलता, हमारे भगवान अचानक चले जाते तो हम गाफिली में ही समय गंवा देते। तो मुझे खुशी है कि आपके जीवन रहते रहते मैं साधना भजन करके अपना कल्याण कर लूँगा, ये मुझे खुशी है। तब तथागत बुद्ध ने कहा, तू ही मेरा असली शिष्य है, तू भी अस, तू ही असली भिक्षु है, बाकी ये सब मोह मेरे शरीर की मोह कर रहे हैं। अरे शरीर तो एक दिन छूटना ही है। अरे भिक्षुओं, मेरे बताए हुए का मार्ग पर चलो, तो जो बताए हुए मार्ग पर चलता है वही मेरा असली भिक्षु है, वही मेरा असली शिष्य है, वही मेरा असली बालक है, बच्चा है। तो इस तरह से माता पिता गुरुजनों की बताए हुए मार्ग पर जो सच्चे ढंग से चलते हैं, वही सच्चे ढंग से वो उनके अपने हैं। वे कहते हैं कि मैं चंदन की डार पर बैठ करके सबके लिए उपदेश कर दिया हूँ, अगर जो नहीं चलेंगे तो मेरा क्या बिगड़ जाएगा। और सोई जन मेरा जो घर की रार निवेरे, जो घर का झगड़ा, हृदय का झगड़ा अपने दोषों को मिटा दे, वही तो वही लोग मेरे हैं, मेरे अपने हैं, वही मेरे बंधु हैं, वही भाई हैं। दादा भाई बाप के लेखे चरणन हुई हो बंदा, अब की पुरिया जो निर्वारे सो जन सदा आनंदा। सदगुरु कहते हैं, लोगों, अरे मेरे भाइयों, मैं तुम्हें भाई कह दूं, बच्चा कह दूं, दादा कह दूं, पिता कह दूं, बड़ा भाई कह दूं, ये मानव जीवन को उद्धार कर लो, कल्याण कर लो, इसका निर्वाह कर लो, तो मैं तुम्हें तुम्हारा दास बनने के लिए तैयार हूँ। इतनी बड़ी विनम्रता का उदाहरण संसार में कहीं मिलता नहीं है। कहें Kabir सुनो भाई साधो, भाई कह करके आए मेरे भाई साधो, साधना करो, भजन करो। कितनी कोमलता है और विनम्रता, सरलता से सदगुरु Kabir संसार के लिए रोते हैं। मैं रोऊं यह जगत को, मोह को रोवे न कोई। ऐसे महामना सदगुरु Kabir को बरबस याद ही करने लायक है। उनका उपदेश हृदय में बसा करके हम अपने मानव जीवन को सफल बड़ी सरलता से बना सकते हैं। तो उनके विचारों पर चल देने से सारे शास्त्रों का सम्मान हो जाता है, सारे गुरुजनों का, सारे इष्टजनों का सम्मान होता है, सारे इष्टजनों और गुरुजनों की हकीकत का पता भी चलता है, क्योंकि उन्होंने परखने की बात कही है, सार लेने की बात कही है। सार सार को गहिर है थोथा दे उड़ाए, भूल मिटे गुरु मिले पारखी, पारख दे लखाई। पारख बिना विनाश है, कर विचार हो भीन। हर जगह परखो परखो परखो, परख परख करके चलने की जरूरत है, व्यवहार परमार्थ दोनों में। देखो, परखने की शक्ति नहीं है तो बाजार में आप ठगा जाओगे। सब्जी भी लेने जाओ तो परख नहीं है तो व्यापारी लोग ठग लेंगे, सड़ी गली सब्जी दे देंगे, बासी सब्जी दे देंगे। और बजाजी में जाओ कपड़ा खरीदने, पता नहीं पुरा, पुराना कपड़ा दे देंगे, दस का माल सौ में दे देंगे। परखना पड़ता है हर जगह। धर्म के क्षेत्र में भी परखना आना चाहिए। धर्म की किताबों में भी बहुत उल जलूल बातें लिखी हुई हैं, तो जब हम परखना सीखेंगे तो सही माल ले पाएंगे। परखने की आदत नहीं है तो गलत माल आ जाएगा, गलत से फिर काम नहीं है, गलत हमें दुख देता है। इसलिए हम केवल बहाने में न रहें। लोग बहाने करते हैं कि अरे ये सब काम कर लेंगे महाराज, जो सब लिखा है सही ही है। जो कुछ चमकता है सोना नहीं होता है, और जो कुछ लिखा है सब सही नहीं होता है। एक बार एक सज्जन बॉम्बे चले गए कमाने, अपनी पत्नी को छोड़ करके, नई नवेली पत्नी थी, अब बारह बरस तक ना आए, बहुत दिन हो गया। अब साल छः महीना हो जाता है तो मुसीबत होती है, फ़ोन पर फ़ोन और चिट्ठी पर चिट्ठी लोग करते हैं, और वो बारह साल हो गया। कई बार बारह में तो चौबीस पच्चीस बार पत्र भेज चुकी, फ़ोन भी किया कि अब मैं क्या करूं, आते नहीं हो, यहाँ तो बूढ़ी बूढ़ा हैं और तो कोई घर में है नहीं है, कोई बच्चे भी नहीं हैं, बेकार तुम्हारे मेरे साथ शादी हो गई है, मेरा तो कर्म फूटे किस्मत फूटे। बहुत कुछ लिखती रही, लेकिन महाशय जी वहाँ से आने का नाम ही नहीं ले रहे थे बॉम्बे से। तो अंत में खींच करके चिट्ठी लिखी कि अय महाशय, तुम्हारे रहते मैं राण हो गई, चिट्ठी गई वहाँ, पढ़ा तो जैसे ही पढ़ा उस शब्द को कि अरे मेरी पत्नी मेरे रहते राण हो गई, अरे तो एकदम ढा करके सोफा में गिरा, उल्टा रोने लगा। तो रो रहा था, इतने में साथी आए उसके, क्यों भैया क्या बात हो गई? अरे मेरे रहते मेरी पत्नी राण हो गई, विधवा हो गई। तो लोग हंस दिए। समझ में बात आ गई मित्रों के कि आप लोग हंस रहे हो। उसने कहा कि तुम लोग क्यों हंस रहे हो भाई, मेरी पत्नी मेरे रहते राण हो गई और कितनी बड़ी विपत्ति की बात है। तो मित्रों ने कहा कि महाशय तुम अभी बैठे हो, जिंदा हो, तुम्हारी पत्नी राण कैसे हो जाएगी? कहीं न कहा मानो तो लो देख लो, पत्र दिखाने लगा, ये लिखा है भाई, मैं नहीं कहता हूँ, इसमें लिखा है। तो क्या लिखा सही नहीं है? लोगों ने कहा कि अरे भाई तुम जाते नहीं हो, एक नई पत्नी को पति की ज़रूरत है, और किससे बोले बतियाए, किससे अपना दुख रोवे, किससे अपना खर्चा पानी मांगे, आखिर आप जाएंगे तब ना उसे संतोष होगा। आप तो यहाँ बैठे हैं शादी करके, अब वह घर में कोई है नहीं, इसीलिए गुस्सा में खींच करके उलझ करके लिखा है। तब समझाए, तब वो रोना बंद किया। ऐसे ही लोग, जैसे वो आदमी चिट्ठी दिखा रहा था, देखो लिखा, कहा न मानो तो लिखा देख लो, ऐसे ही लोग शास्त्रों की दुहाई देते हैं कि देखो ये लिखा है, ये लिखा है। लिखा तो है, राजा सगर के साठ हजार बच्चे पैदा होते भय, बिना विचारे आंख मूंद करके सब लोग जय का नारा लेते हैं। हनुमान जी सूरज भगवान को निगल गए। अब बचपन में हनुमान जी माता अंजनी के पास खेल रहे थे, हनुमान जी बच्चे थे तो भूखे थे। अब माता अंजनी कुछ काम कर रही थी तो कहा, बोले कि मम्मी मुझे भूख लगी है। तो उन्होंने कहा दिया कि चुप रहो, खेलो कूदो अभी नहीं। कहीं नहीं नहीं भूख लगी है। इतने में सूरज निकल रहा था, लाल लाल दिखाई दिया कि जाओ भाई ये टमाटर है, निगल लो। हनुमान जी उड़े और सूरज को निगल गए। तो एक महीना उसे निकाले ही नहीं। बहुत सारे देवता आए, निवेदन किए, दुनिया की हस्ती सब निवेदन प्रार्थना करने लगी। तब हनुमान जी उसे बाहर किए। अब ये सब किताब में लिखा है। योजन चार मूछ रही ठाढ़ी, कुंभकर्ण की मोछ चार योजन बार चौक अड़तालीस किलोमीटर की एक तरफ की मोछ रही और दूसरी तरफ की। तो इस तरह की बातें सब लिखी हुई हैं। बारह चौदह सौ किलोमीटर कुंभकर्ण का शरीर था, ये लिखा हुआ है।
प्रियव्रत के रथ के पहिए से सात समुद्र बन गए, ये लिखा हुआ है। अगस्त ऋषि समुद्र को सोख लिए, पी गए। अंत में प्रार्थना हुआ तो सब निकाल भी दिए और समुद्र भर गया। फिर ये सब बातें लिखी हैं, मजाक की बातें, हंसी की बातें हैं। देखो, लिखते समय कवि ह्रास रस, वीर रस, इस तरह की बातें लिखते हैं। वीर रस में देखो, आल्हा उदल की लड़ाई वीर रस में लिखी गई, और ऐसे बहुत से ग्रंथ कई रस में लिखे जाते हैं। तो कुछ ग्रंथों में ह्रास रस में बातें लिखी गई हंसाने के लिए। वो विद्वान लोग, कवि लोग सब जानते हैं कि ऐसी बातें कुछ लिखो ताकि हंसी आ जाए लोगों को। तो जब सोचा जाता है, हम भी जब बचपन में थे तो जब विश्राम सागर रामायण पढ़ते थे तो जब ये बातें आती थी हनुमान जी की, कुंभकर्ण की, सुरसा राक्षसी की, कि ऐसा भयानक इनका शरीर था और रावण तो दस सिर उसके पास था, कट के अलग हो जाता था, बड़ी हंसी आती थी। उसी में तमाम मनन चिंतन चालू हो जाता था कि इनका कपड़ा कौन सिलता रहा होगा, अब सुरसा राक्षसी इतनी बड़ी रही तो उसका लहंगा कौन सिलता रहा होगा, हनुमान जी की लंगोट कौन सिलता रहा होगा, कुंभकर्ण का कुर्ता कौन सिलता रहा होगा, कौन सी फैक्ट्री में बनता रहा होगा, कहाँ ये सोते रहे होंगे, इनके लिए छत घर कहाँ रहता रहा होगा। बहुत सारी उल जलूल बातें मन में उठा करती थी बचपन में। अंत में जब से जैसे जानकारी आई, सदगुरु Kabir का ज्ञान मिला और sadguru abhilash saheb ji के शरण में आकर के जाने तब पता चला, पर्दाफाश हुआ कि ये सब मनोरंजन की बातें हैं, इसमें कोई विशेष दम नहीं है, इनसे ऊपर उठने की ज़रूरत है। जो सार है, ग्रंथों में सार चीज़ें हैं, अच्छी बातें हैं, उनको ले लें, बाकी बातें छोड़ दें। जैसे हम धान बोते हैं तो पैरा भी होता है, दाने में छिलका लगा होता है, कोई चावल नहीं बोता है। धान पैदा करते हैं, कूट करके चावल निकाला जाता है। भूसी सहित खाएं तो प्राणांत हो सकता है, गले में फंस जाएगा। उसे हम मेहनत करके फटक पछोर करके अनेक युक्तियों से चावल चावल खाते हैं। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें हैं, देखो फल लाते हैं, छील करके खाते हैं। केला का छिलका कोई नहीं खाते हैं, भीतर बढ़िया कैप के अंदर गुदा होता है उसको खाते हैं। सेब, ऐसे तमाम अनार, बहुत सारे फल, बहुत सारे अनाज छील करके चाल करके खाते हैं। ऐसे ग्रंथों की बातें भी छान करके खाएं लें। सार सार को गए रहे। ऋग्वेद में बात आती है, सत्यमेव तुतौना पुनंतो यत्रा धीरा मनसा वाचम कृत अत्रा सखाया सख्यानि जानते भद्रे साम लक्ष्मी निहताधिवाच।
तो वहाँ पर यही बात है, ऋषि लोग चलनी से कहते हैं, चलनी से जैसे सत्तू छान लिया जाता है, चोकर को अलग कर दिया जाता है, सत्तू को घोल कर खाया जाता है सान करके, ऐसे ही ज्ञानी पुरुष विवेकवान बाणी को छान लेते हैं। ये बाणियाँ जो बोली जाती हैं, लिखी जाती हैं, इसको विवेक की चलनी में छान लिया जाता है और असार को फेंको और सार को खाओ। चलनी जैसे चलनी क्या करती है, चोकर फेंकती है और आटा को गिरा देती है, आटा लोग खाते हैं। सूप चावल ले लेता है, भूसी उड़ा देता है। साहेब ने बड़ी होशियारी से भूप सूप का उदाहरण दिया है, चलनी का नहीं दिया है। चलनी चोकर ले लेती है, आटा गिराती है, सूप भूसी को फेंक देता है, चावल ले लेता है। सारग्राही लोग सही चीज़ ले लेते हैं हर जगह से। इसलिए कहीं भी सुनो, कहीं समझो, ग्रंथों में पढ़ो और कहीं दीवार में लिखा हो, अच्छी बातें लें और गलत बातें, असार बातें और अति संयोक्ति बातें उसके हम उसको छोड़ करके सार सार को गही रहे, सार सार लेते रहेंगे। हमारा जीवन सही चीज़ों से, ठोस चीज़ों से, सुखदाई चीज़ों से, ज्ञान से, बातों से भर जाएगा। इससे जीवन में सुख उत्पन्न होगा। इसलिए हम ये कमाई करें। तो ज़िंदगी के रहस्य को समझना हुआ और अपने को जाने, समझें और मस्त रहें। इस तरह से इन गुणों में हम समाहित होकर के और एक एक पल बड़ी सावधानी से ज़िंदगी जब जिएंगे तो ये जीवन हमारा सार्थक हो जाएगा। जीना पूरा का पूरा बड़ा ही सुखकर लाभप्रद हो जाएगा, अमृतत्वम अमृत हो जाएगा। बोलिए सदगुरु देव की जय।